Hello everyone, welcome to all of you. आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे जिसका नाम है लेट्स स्टडी INDIA। और फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करने वाले हैं bsc 1st semester की जो यूनिट 7 है डिजीज एंड कंट्रोल नाम से, उसको आज की क्लास में हम स्टार्ट करने वाले हैं। अगर मैं आपको थोड़ा सा इंट्रोड्यूस करूं कि हमने अभी तक क्या-क्या किया है, थोड़ा सा रिवाइज करने की कोशिश करें तो अभी तक मैंने आपको यूनिट नंबर 5 कंप्लीट करा दिया है, यूनिट नंबर 6 कंप्लीट करा दिया है और आज की इस क्लास में हम यूनिट नंबर 7 पढ़ने वाले हैं। यूनिट नंबर 6 में आपको प्लांट पैथोलॉजी के जो बेसिक्स होते हैं कि प्लांट में कोई डिजीज कैसे होती है, क्या रीजंस होते हैं, कैसे हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं और प्लांट अपने आप को उस डिजीज से बचाने के लिए क्या-क्या डिफरेंस मैकेनिज्म को, अ, करता है, कैसे अपने आप को बचाता है, इतने सारे पैथोजन के होने के बाद भी वो अपने आप को कैसे सक्सेसफुल सर्वाइवल के लिए अपने आप को स्टेब्लिश करता है, ये सब चीज़ें हमने लास्ट जो यूनिट थी उसमें देख लिया था। मैंने आपको पहले ही कहा था कि अगर आप यूनिट 6 को अच्छी तरीके से कर लेते हो तो यूनिट 7 आपके लिए बिल्कुल एकदम हलवा क्लियर हो जाएगा। जब हम यूनिट नंबर 7 की लास्ट वीडियो देखेंगे तो उसमें मैं आपको कुछ इस तरीके से इसको समराइज कर दूंगी कि आप एक वीडियो लेक्चर जैसे सारा देखने के बाद आप एक वीडियो लेक्चर में सब कुछ जो है आप रिवाइज कर सकते हो। इस यूनिट में आपको 13 जो है डिजीज के बारे में बताया गया है, मतलब नाम दिया गया है, जैसे early blight of potato, late blight of potato, citrus canker, और आपको दिया है येलो वेन मोज़ेक ऑफ भिंडी, tobacco mosaic in cucumber, tobacco, और फिर उसके बाद डैम्पिंग ऑफ सीडलिंग्स, ऐसे बहुत सारे डिजीज आपको दिए, 13-14 डिजीज दिए हैं। डरने की कोई बात नहीं, एक एक करके हर डिजीज के बारे में हम पढ़ेंगे कि ये डिजीज कैसे होता है, किस ऑर्गेनिज्म की वजह से होता है, अगर ये डिजीज हो रहा है तो इसकी डिजीज साइकिल क्या होगी, किस तरीके से इसका इन्फेक्शन होता है, और लास्ट में हम कंट्रोल के बारे में बात करेंगे। जिस तरीके से हमने यूनिट नंबर 6 पढ़ा था कि हमने सबसे पहले जाना था कि किसी भी डिजीज के लिए जो कॉजल ऑर्गेनिज्म या कॉजल कॉम्प्लेक्स होता है वो क्या होता है, तो इसमें भी हम सबसे पहले कॉजल ऑर्गेनिज्म के बारे में जानेंगे। सेकंड में हमने बात किया था कि वो डिजीज का जनरेशन कैसे होता है, पैथोजेनेसिस क्या है इस डिजीज होने का, तो वो चीज हम यहाँ पे भी डिस्कस करेंगे। फिर थर्ड में हम यहाँ पे एनवायरमेंटल फैक्टर्स के बारे में डिस्कस करेंगे बहुत शॉर्ट में, और लास्ट में हम कंट्रोल के बारे में डिस्कस करेंगे। तो वो जो चार बेसिक्स हमने अलग-अलग तरीके से पढ़े हैं उसको अब हम एक-एक डिजीज में अप्लाई करेंगे। जैसे पहला जो आपको डिजीज पढ़ना है वो आपको पढ़ना है early blight of potato. तो हम आज की इस क्लास में early blight of potato में कॉजल ऑर्गेनिज्म क्या है, उसकी पैथोजेनेसिस क्या है, पैथोजेनेसिस में जो डिफरेंट चीजें हमने पढ़ी थी, जैसे हमने पढ़ा था कि इनोकुलम पढ़ा था हमने पैथोजेनेसिस में, अ, जो है कि डिजीज साइकिल पढ़ा था, मोनोसाइक्लिक, पॉलीसाइक्लिक, वो सब कुछ जो नॉलेज है वो यहाँ पे यूटिलाइज हम करेंगे। तो यूनिट नंबर 6 को अच्छी तरीके से आपको क्लियर करके यूनिट नंबर 7 में अगर आप इंटर करते हो तो बहुत ही ईजी सी ये यूनिट है। और मैंने इसको थोड़ा सा और इंटरेस्टिंग और थोड़ा सा अच्छी तरीके से आपको समझाने के लिए थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट दिया है, तो लेट्स स्टार्ट करते हैं एक एक करके। तो हमारा तरीका ये रहेगा कि हमने पहले क्या करना है कि सारी डिजीज को पढ़ लेना है, फिर लास्ट में जो हम कंट्रोल मैकेनिज्म फॉलो करते हैं उसके बारे में पढ़ना है और आपके यूनिट में यही सारी चीजें देखनी है। और आपको एक समराइज क्लास मैं आपको दे दूंगी जिसे हम अथर्व 2.0 कैप्सूल क्लास कहते हैं, तो वहां पे ये चीजें आपको दिखाई देंगी। आपको मेरे बारे में पता ही है कि मैं आपकी बॉटनी एजुकेटर स्वाति सिंह और हम स्टार्ट कर रहे हैं डिजीज एंड कंट्रोल, जो कि यूनिट नंबर 7 का पार्ट है। हमारी जो पहली डिजीज है वो है हमारे पास early blight of potato. इसके बारे में हम पढ़ेंगे जिसका क्या नाम है, early blight of potato. इसको स्टार्ट करने के पहले हम थोड़ी सी भूमिका बनाते हैं। जैसे कोई सीरियल स्टार्ट होता है, कोई मूवी स्टार्ट होती है या कोई स्टोरी स्टार्ट होती है, तो पीछे क्या एक बैकग्राउंड बनाया जाता है। जब हम हर डिजीज को पढ़ेंगे तो हम एक स्टोरी के फॉर्म में उसको पढ़ेंगे। एक फार्मर है, उसने उस पर्टिकुलर जिस, जिस भी प्लांट की हम लोग डिजीज के बारे में पढ़ेंगे उसकी खेती की है, बट किसी पैथोजन की वजह से उसका क्या हो रहा है, बहुत नुकसान हो रहा है। जो यील्ड वो एक्सपेक्ट कर रहा था वो यील्ड उसको नहीं मिल रहा है, उतनी उसकी उपज नहीं हो रही है। तो ऐसे में वो किसान जानना चाहता है कि मेरे प्लांट्स को क्या हुआ है, क्यों हुआ है, किसकी वजह से हुआ है और मैं इससे किस तरीके से छुटकारा पा सकता हूँ। इस तरीके से इस फॉर्मेट में हम हर डिजीज को पढ़ेंगे। तो सबसे पहला पेज आपके सामने इस तरीके से है कि पहले पेज में आपको क्या कहा गया है कि एक किसान है जिसने किसी पर्टिकुलर चीज की खेती की है। जैसे हमारा आज का जो टॉपिक है वो है early blight of potato, मतलब कि इस किसान ने आलू की खेती की थी, लेकिन क्या है कि इसकी आलू की खेती जो है बर्बाद हो चुकी है, एकदम बिल्कुल सत्यानाश हो चुकी है। अब इस किसान को चाहिए इंसाफ। तो ये किसान आता है मेरे पास और कहता है कि मैम मुझे इंसाफ दिला दो। अब मैम मुझे पता भी तो चलना चाहिए, जब कोई जाता है पुलिस के यहाँ तो बोलता है भाई हमको इंसाफ दिला दो, तो इसका ये पुलिस के यहाँ जाके क्या ही करेगा, प्लांट, अ, पुलिस वाले को प्लांट पैथोलॉजी के बारे में क्या इन्फॉर्मेशन। तो ये मेरे पास आता है कि मैम बता दो कि मैम मेरे साथ बहुत गलत हुआ है, मुझे इंसाफ चाहिए, मैंने पूरी मेहनत के साथ खेती की थी, लेकिन जो है पता नहीं ऐसा क्या हुआ कि मेरी यील्ड हमको नहीं मिल रही, प्लांट सारे किल हो रहे हैं। तो फिर मैंने इनसे पूछा कि क्या हुआ एग्जैक्टली, साफ साफ बताओ, पूरा सिनेरियो मुझे समझा दो कि हुआ क्या है एक्चुअल में, आखिर तुम इतने परेशान क्यों हो। नेक्स्ट स्लाइड में इसने मुझे बताया कि मैम देखिए पहले मेरा प्लांट बिल्कुल एकदम ऐसा था, अच्छे तरीके से ग्रो कर रहा था, मतलब जर्मिनेशन स्टार्ट हुई, एक अच्छी सी प्लांट ग्रोथ देखने को मिल रही थी। बट फिर सडन क्या हुआ कि मेरे सारे प्लांट्स के जो लीफ है वो इस तरीके से ऐसा लग रहा था किसी ने थोड़े थोड़े दूर दूर पर मेरी पत्तियों को जला दिया है। पूरा प्लांट की जो मेरी क्रॉप थी, जो पूरा प्लांट था वो सब धीरे धीरे खत्म हो रहे हैं, मर रहे हैं और मेरे tubers का जो साइज है जितना होना चाहिए था उतना नहीं बन रहा है। तो मैंने कहा कि अच्छा ये सारी प्रॉब्लम्स है, चलिए देखते हैं, मैं आपकी जितनी भी हेल्प हो सकेगी उतनी मैं, मैं आपकी हेल्प करूंगी। ये मैंने इनको प्रॉमिस किया। अब मैंने प्रॉमिस तो कर दिया, अब मुझे क्या करना होगा इनकी हेल्प करने के लिए? सबसे पहले मुझे जानना होगा कि ये जो चीजें हो रही है, ये जो परिवर्तन हो रहे हैं, ये एक्चुअल में क्या परिवर्तन है, किसकी वजह से हो रहे हैं, और फिर लास्ट में हम देखेंगे कि पूरा प्रोसीजर क्या है और लास्ट में हम देखेंगे कि कंट्रोल कैसे कर सकते हैं। तो इनको मैंने प्रॉमिस कर दिया है कि आपका ये जो बिफोर आफ्टर वाली कंडीशन थी इसको मैं सॉल्व करने की कोशिश करूंगी। तो फिर हम एकदम प्रॉपर कोर्ट रूम बनाते हैं। कोर्ट रूम में हमारा ये जिसने प्रॉब्लम जो पैथो जो हमारा प्लांट है, जो विक्टिम है, उसको रखा जाता है और सेकंड में वो रीजन रखा जाता है, वो पैथोजन रखा जाता है जिसकी वजह से ये होता है। अब प्रॉपर कोर्ट का सीन समझिए, मैं मैं बिल्कुल यहाँ जज के फॉर्म में बैठी हूँ। इधर हमारा क्या है, जो पैथोजन है वो है और इधर विक्टिम है। अब हम समझने की कोशिश करेंगे कि ये पैथोजन अभी हमारे लिए अननोन है कि ये क्या चीज़ है। अब हम एक एक स्टेप पढ़ते जाएंगे और हम जानने की कोशिश करेंगे कि उस प्लांट को एक नॉर्मल कंडीशन, एक नॉर्मल लाइफ से इस फॉर्म में पहुंचाने के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन था। तो ये पूरी सिनेरियो समझ में आ गया कि किसान ने मुझसे हेल्प मांगी कि मैम मेरा प्लांट जो है वो पूरी तरीके से खेत जो है खराब हो गया है, आप बताइए कि क्या करूं, कैसे, किसने किया, मुझे इंसाफ चाहिए। मैंने उसको इंसाफ दिलाने की कोशिश की और पूरा कोर्ट रूम सेट किया गया है। अब पूरी की पूरी जो स्टोरी थी बिहाइंड द सीन वो सब हमने देख लिया। अब हम वन बाय वन करके चीजों को समझेंगे। तो थोड़ा सा समझ लेते हैं, थोड़ा सा लर्न भी कर लेते हैं। स्टोरी हो गई बहुत सारी। Early blight of potato इस डिजीज का नाम है। पहले हम देखते हैं कि इस डिजीज किसकी वजह से होता है और उसका क्लासिफिकेशन क्या है। जैसे होता है ना कि जब पता चलता है कि भाई ये कांड, ये जो घटना है ये इस मुजरिम ने की है, तो क्या कहता है कि जो उसकी हिस्ट्री होती है मैच करा जाता है कि क्या वो किसी टोली से या किसी गैंग से बिलोंग करता है, किस गैंग से बिलोंग करता है, उस गैंग के किस ग्रुप से बिलोंग करता है, किस तरीके के पर्टिकुलर काम वो करता है। तो वैसे ही कुछ छानबीन मैंने भी अपने कोर्ट रूम में करने स्टार्ट कर दी है। इसकी जब फाइल खुलती है तो उसमें पता चलता है कि इस तरीके की जो वारदात होती है इसे हम नाम देते हैं early blight of potato. जैसे मर्डर होता है, किसी की जान ली जाती है तो कह देते हैं मर्डर है, किसी के साथ किसी का कुछ छीन लिया जाता है, कुछ चुरा लिया जाता है तो कह देते हैं चोरी है या छिनौती है, जो भी है। उसी तरीके से ये जो कंडीशन है जिसमें एक नॉर्मल पोटैटो के प्लांट को इस तरीके से बर्न कंडीशन दिखाई जाती है, उस कंडीशन को हम नाम देते हैं early blight of potato. ये early blight of potato जो है ये एक स्पेशल गैंग है, एक स्पेशल ग्रुप है जो कि जनरली करता है, उसका नाम है Alternaria solani. इसके बारे में हमने यूनिट नंबर सिक्स में भी बात किया था। Alternaria solani जो है ये आ, देखा गया मेरे रिकॉर्ड के हिसाब से कि ऐसा जो कांड है, ऐसे जो वारदात को अंजाम देने के लिए रिस्पॉन्सिबल ग्रुप है वो है Alternaria solani. और ये किसके ऊपर ये काम करता है, पोटैटो के ऊपर, ठीक है। अब क्या है कि हमने जो है Alternaria solani की जांच पड़ताल करनी शुरू की। हमने अपनी फाइल में देखा कि ऐसे कांड जो है ये Alternaria solani ग्रुप वाले करते हैं। तो हमने क्या किया, Alternaria solani के ऊपर और डिटेल में स्टडी करना स्टार्ट किया कि भाई ये कौन से ग्रुप के हैं, कौन सी फैमिली के हैं, कहाँ से आए, बाकी सारी चीजें हमने स्टडी करना स्टार्ट किया। तो अब हम बॉटनिकल फॉर्म में स्टडी करेंगे कि हमारा जो डिवीजन है या डिवीजन जो है कि थोड़ा सा प्रिमिटिव क्लासिफिकेशन के हिसाब से हो जाता है। किंगडम भी आप यहाँ पे वर्ड यूज कर सकते हैं। तो जो इनका किंगडम है या जो इनका डिवीजन है वो फंजाई है। क्लास है इनकी ड्यूट्रोमाइसिटीज। ड्यूट्रोमाइसिटीज का एक स्पेशल फीचर होता है कि इनका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है वो अननोन होता है। Sexual reproduction will unknown.
मतलब इनके सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की कोई इंफॉर्मेशन नहीं होती है। जिन फंजाई की सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन हमारे पास नहीं होती है, उन्हें हम क्लास ड्यूटेरोमाइसिटीज में रखते हैं। ये बात याद रखिएगा, जब आपको रोचना मैम यूनिट नंबर फोर्थ करा देंगी तो आपको ये चीजें और अच्छे से समझ में आ जाएगी कि डिफरेंट क्लासेस होती हैं फंजाई की, उसमें से एक ऐसा ग्रुप होता है जिसमें उन सारे मेंबर्स को रखा गया है जिनके पास रिप्रोडक्शन में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की इंफॉर्मेशन नहीं है। जैसे मान लो कि ये ऑर्गेनिज्म है और ये ऑर्गेनिज्म के बारे में हमें नहीं पता है कि ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है भी है कि नहीं करता। हमने जितनी इसकी स्टडी की है उसके हिसाब से ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं करता, इसके सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में हमें कुछ नहीं पता है, तो हमने इसके लिए एक अलग ग्रुप बना दिया जिसे हम कहते हैं ड्यूटेरोमाइसिटीज। ठीक है, ऑर्डर क्या है इसका? मेलेनकोनियल्स कहते हैं इसको। फैमिली जो है इसकी डिमेटिएशी है। जीनस इसका क्या है? Alternaria, और स्पीसीज इसका क्या है? सोलेनाई। तो ये पूरे के पूरे हमारे जो मुजरिम जी हैं Alternaria solani, उनका क्या हो गया? चिट्ठा क्या कहते हैं, काला चिट्ठा निकाला गया, उनकी पूरी पुरखों की हिस्ट्री जो है वो निकाल दी गई और उसको यहाँ पे आपके सामने रख दिया गया। अब बात आती है कि ये Alternaria solani ने ये सब किया कैसे और कैसे, मतलब इसके करने के जो तरीके थे वो क्या था। तो इस चीज को थोड़ा सा, ये बोर्ड अपने मन से चल रहा है, देखिए अब ये बात आ, किसान को पता नहीं चल रही थी कि किसने किया है ये सब, तो इस बात को समझाने के लिए और किसने किया और कैसे किया ये चीज समझने के लिए थोड़ी सी आपको एक्स्ट्रा और इंफॉर्मेशन देखनी पड़ेगी। आपने कभी ना कभी टारगेट बोर्ड देखा होगा, जैसे होता है ना कि बहुत लोग जो तीरंदाजी करते हैं या कोई भी निशाने वाला काम करते हैं, या फिर बहुत सारी मूवीज वगैरह में आपने देखा होगा कि जब उनकी ट्रेनिंग चलती है तो उनको एक ऐसा बोर्ड दिया जाता है। उस बोर्ड में क्या होता है, इस तरीके से क्या होती है, सर्कुलर लाइंस बनी होती है। इस तरीके से क्या होती है, हालांकि ये बिल्कुल भी सर्कुलर नहीं है, मैं सर्कुलर बनाने की कोशिश करती हूँ। ऐसे देखते हैं कि ये देखिए इस तरीके से हमारे पास क्या है, कुछ सर्कुलर लाइंस हैं। इस तरीके से हमारे पास कुछ सर्कुलर लाइंस हैं। ऐसा टारगेट बोर्ड्स आपने देखा होगा। और क्या करते हैं इसमें कि बिल्कुल सेंटर में जो है जो निशान लगाता है, जितना अंदर वाली लाइन पे लगता है उसको उतना ज्यादा पॉइंट्स मिलता है। ऐसा गेम्स आपने देखे होंगे बहुत बार, मेले वगैरह में भी ऐसे गेम्स होते हैं कि जितना ज्यादा आप निशाना एकदम बिल्कुल सटीक लगाते हो आपको उतने पॉइंट्स मिलते हैं, उसकी वजह से आपको कोई सामान मिल सकता है, कुछ भी ऐसे मिल सकता है। तो ये जो डिजीज करता है early blight of potato Alternaria solani, ये पत्तियों के ऊपर कुछ ऐसी ही संरचना का निर्माण करता है। उसमें क्या दिखता है कि आपको ऐसा लगेगा कि कोई टारगेट बोर्ड जैसी संरचना जो है पत्तियों के ऊपर दिखाई देती है। पढ़ते हैं कि करके this disease is most destructive disease of the potato occurring in the nearly every part of the globe. In India, disease can cause 40% loss of yield disease.
ये जो रोग है early blight of potato, ये दुनिया के हर हिस्से में देखने को मिलता है। जैसे चोरी है दुनिया के हर हिस्से में देखने को मिलती है, मर्डर है हर हिस्से में देखने को मिलती है, आपसी भेदभाव मानव में हर हिस्से में देखने को मिलती है। उसी तरीके से ये भी एक रोग है जो ग्लोब के हर हिस्से में आपको कहीं कम कहीं ज्यादा देखने को मिल जाता है, जहां पे भी आलू की खेती की जाती है। अगर हम स्पेशली India की बात करें तो India में 40%, जैसे मान लो 100 किलो अगर जो है कि पोटैटो होना, होने वाला था अगर किसी, किसी मान लो फील्ड में, तो 40 किलो नहीं होगा, 60 किलो ही हमें मिलेगा। 40 किलो हमारा नुकसान हो गया। एक तो जनसंख्या इतनी ज्यादा खुद ही है, जमीन हमारे लिए खाना उगाने के लिए कम है, बाकी सब हमने कंस्ट्रक्शन कंपनी कारखाने बना रखे हैं, उसमें से भी जो जगह बची भी है उसमें भी अगर यील्ड कम हो जाएगी तो बहुत दिक्कत की बात है ना। और आलू चावल ये सारी ऐसी चीजें हैं जिसपे हमारे जन, हमारी जो India की जनता है ज्यादा से ज्यादा निर्भर है। तो ऐसे में ये क्या करती है, बहुत ज्यादा डिस्ट्रक्शन कॉज करती है, जिसकी वजह से बहुत सारे जो है हमारे लॉसेस होते हैं। आगे दिया है symptom when plant are 3 to 4 weeks. ये रोग तभी शुरू हो जाता है जब हमारा पौधा 3 से 4 हफ्ते का होता है, इसीलिए इसका नाम है early blight of potato. और एक हमारे पास डिजीज आएगा late blight of potato. Early blight of potato का मतलब है कि जब डिजीज प्लांट अपने अर्लियर स्टेज में होगा तभी आपको इन्फेक्शन देखने को मिलेगा। लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो क्या है कि जब लाइफ के आखिरी हिस्से में, लाइफ के आखिरी हिस्से में जो आपका एकदम मैचुरेशन की फेज होती है, जब वहां पे इन्फेक्शन होता है तो उसे कहते हैं लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो। बहुत सारे बच्चे इस बात को कंफ्यूज करते हैं कि early blight of potato, कुछ लोगों को ऐसा लगता है या बहुत सारे बच्चे इसमें कंफ्यूज आते हैं कि उनको लगता है कि अर्ली ब्लाइट का मतलब है कि जो नई नई प-, निकली हुई पत्तियां होती हैं उनके ऊपर इन्फेक्शन होगा। ये इन्फेक्शन तो आलू के पेड़ की जो सबसे पुरानी पत्ती होती है वहां से शुरू करता है, लेकिन वो पौधा अर्ली फेज में होता है। ये चीज समझ में आ गई कि मान लो 3 से 4 हफ्ते के जो पौधे में जो सबसे पुरानी पत्ती होगी, जो ओल्डर लीव्स होगी, वहां से इन्फेक्शन स्टार्ट होगा, लेकिन वो पौधा 3 से 4 हफ्ते का ही होगा। वहीं पर लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो क्या होता है, उसका लाइफ साइकिल का लास्ट स्टेज भी वो होता है। समझ में आ गया ना? वही है, देखिए 3 से 4 हफ्ते का पौधा होता है तभी हमें सिम्टम्स देखने को मिल जाते हैं। Sometime appear of a small yellow brown spot on the leaf. क्या दिया है? Small yellow brown spot on the leaf. पीले और भूरे रंग की जो है छोटे-छोटे स्पॉट्स आपको दिखाई देते हैं। जब आपने सिम्टम्स वाले लेक्चर पढ़ेंगे तो उसमें मैंने आपको दिखाया था कि कहीं-कहीं जगह-जगह पे सर्कुलर फॉर्म्स में छोटे-छोटे सेल्स की डेथ हो जाती है, वहां पे जो है कि नॉर्मल, अ, क्लोरोफिल खत्म हो जाता है, तो ऐसे स्पॉट्स बन जाते हैं। तो वैसे ही पीले और भूरे रंग के स्पॉट्स आपको लीफ पे स्टार्टिंग में देखने को मिलेंगे, या फिर वो लार्ज भी हो सकते हैं और concentric रिंग्स बनाते हैं। concentric रिंग्स का मतलब क्या है, कुछ ऐसे रिंग नुमा संरचना बनाते हैं जो देखने में टारगेट बोर्ड जैसा दिखाई देता है। मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ कि किस तरीके से चीजें दिखती हैं।
अगर आप ये फिगर देख पा रहे हैं, अगर ये फिगर आप देख पा रहे हैं तो इसमें जहां पे स्पॉट्स बने हैं, ये छोटे छोटे आपको स्पॉट्स दिखाई दे रहे हैं ब्राउन कलर के, इसमें आप अगर देखेंगे तो आपको इस तरीके से, मैं दूसरे कलर से बनाती हूँ, ग्रीन में ग्रीन विजिबल नहीं है, अगर आप देखेंगे तो इसमें इस तरीके से, इस तरीके से क्या है, यहाँ पे ऐसे स्पॉट्स दिखाई दे रहे हैं, इस तरीके से यहाँ पे क्या हो रहा है, स्पॉट्स दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पे बिल्कुल सर्कुलर रिंग्स दिखाई दे रहे हैं, concentric रिंग्स दिखाई दे रहे हैं। और यही concentric रिंग्स जो है वो कहीं थोड़े थोड़े टारगेट बोर्ड जैसे दिखाई देते हैं। इस फिगर में भी आप देख सकते हैं, इस वाले फिगर में आपको concentric रिंग्स दिखाई दे रहे होंगे। अगर आपको क्लियरली नहीं दिख रहा है, मे भी दिख रहा होगा, लेकिन अगर नहीं भी दिख रहा है तो आप सर्च करेंगे तो आपको और भी अच्छे इमेजेस देखने को मिल जाएंगे, आप उसे जूम करके देख सकते हैं। अब आगे क्या दिया है कि टारगेट बोर्ड वाली चीज समझ में आ गई। अब थोड़ा सा एनवायरमेंटल कंडीशन की बात कर लेते हैं कि किस तरीके के एनवायरमेंटल कंडीशन में ये चीजें ज्यादा होती हैं। दिया है क्या, There is a usually zone around the spot which fade into normal green yellow leaf affected first from the upper leaf in the, uh, dry, uh, dry weathers. Spot become hard and leaf curls. In humid condition, the disease spread fast, causing infected tissue die, dry and fall off. जब, अ, एटमॉस्फेयर में ह्यूमिड कंडीशन होती है तो इनका इन्फेक्शन ज़्यादा होता है। ह्यूमिड कंडीशन में ये क्या करते हैं कि अपने इन्फेक्शन को तेज करते हैं। उस इन्फेक्शन में होता क्या है कि प्लांट की डेथ हो जाती है, उसके जो अफेक्टेड पार्ट होते हैं वो ड्राई हो जाते हैं एंड फॉल ऑफ हो जाते हैं, पत्तियां वगैरह गिर जाती हैं, पौधे खराब हो जाते हैं। जब पत्तियां ही नहीं रहेंगी तो उनकी आगे की प्रोसेस नहीं हो पाएगी। नेक्स्ट में क्या है, the spot from the leaf reduce the photosynthetic area. अब आपको पता है कि अगर कोई लीफ है और उसमें क्या है कि इतने बड़े हिस्से में क्या है कि वो लीफ का क्या है, इतनी बड़ी लैमिला है, इस लैमिला से जितना फोटोसिंथेसिस हो पा रहा था मान लो हो रहा था, लेकिन अगर बीच बीच में क्या है ऐसे ब्राउन ब्राउन और येलो येलो स्पॉट्स बन जाएंगे तो इतने एरिया में जो है वो फोटोसिंथेटिक के लिए आपके पास क्लोरोफिल अवेलेबल नहीं है। और इसी तरीके से जब इन्फेक्शन बढ़ता जाता है तो इनके पास क्लोरोफिल कम हो जाता है, और इनकी अगर क्लोरोफिल कम है, अगर क्लोरोफिल कम है तो ये बात आपको समझ में आ रही होगी कि यहाँ पे जो आपका ग्लूकोज का फॉर्मेशन होगा वो कम होगा कंपेयर टू नॉर्मल कंडीशन। अगर स्पॉट्स वगैरह बन जा रहे हैं, क्लोरोफिल डिस्ट्रक्ट हो जा रहा है तो आपके ग्लूकोज कम बनेंगे। और अगर ग्लूकोज कम बनेंगे तो आपको ये चीज समझनी होगी कि अगर ग्लूकोज बनेगा तो प्लांट के पास न्यूट्रिशन कम मिलेगा, अगर ग्लूकोज कम बना तो न्यूट्रिशन भी कम मिलेगा। और अगर न्यूट्रिशन कम मिलता है, इसका क्या मतलब है कि न्यूट्रिशन कम मिलने का मतलब ये है कि प्लांट जो tubers के फॉर्म में अपना फूड स्टोर कर रहा था वो उसके पास नहीं हो पाएगा। अगर आप आलू की बात करते हो, आलू देखते हो, आलू खाते हो, तो आलू क्या होता है, वो अंडरग्राउंड स्टेम होता है। अंडरग्राउंड स्टेम में वो, वो बड़ा कैसे हो जाता है, फूल कैसे जाता है? प्लांट जब अपने नॉर्मल कंडीशन में रहता है तो वो क्या करता है, फोटोसिंथेटिक प्रोसेस करता है, अपने सर्वाइवल में जितनी एनर्जी लगती है उतना यूज करता है, बाकी सब क्या करता है कि पोटैटो अपने स्टेम में, जो उसका स्टेम अंडरग्राउंड होता है उसमें स्टोर करके रखता है, जिसे हम फूड के फॉर्म में यूज करते हैं। अब आप मुझे ये बताओ कि अगर आपके पास, आपको मान लो महीने में पचास हजार आपकी सैलरी आ रही थी, ठीक है, वो पचास हजार सैलरी जो है अब जो है आपको पच्चीस हज़ार ही मिल रही है और आपके जो महीने भर का खर्चा है वो भी पच्चीस हज़ार रुपए है। तो आपको आपको जितनी सैलरी आएगी उतनी सैलरी आप अपने जो भी काम रहेंगे उसमें खर्च कर दोगे, आप सेविंग्स नहीं कर पाओगे। लेकिन वहीं पे जब पचास हज़ार आ रहा था तो आपने पच्चीस हज़ार में अपने खर्चे किए और पच्चीस हज़ार सेविंग्स में डाले, वो चाहे जिस फॉर्म में डाले, पच्चीस हज़ार आपने सेविंग्स के फॉर्म में डाले। तो जब आपके पास नॉर्मल कंडीशन थी तब आपने सेविंग्स की, जब आपके पास एबनॉर्मल कंडीशन थी, इस तरीके से डिजीज कंडीशन हो गई, आपकी प्रोडक्टिविटी कम हो गई, आपकी सैलरी कम हो गई, इसकी फोटोसिंथेटिक में ग्लूकोज बनना कम हो गया, तो ये tubers में चीजों को स्टोर नहीं कर पाएगा। और हम आलू की खेती क्यों करते हैं? क्योंकि हमें अच्छे से बड़े बड़े साइज के ट्यूबर मिल पाए। तो ऐसे में सिर्फ फोटोसिंथेटिक एरिया कम हो जाने की वजह से भी हमारा ट्यूबर जो है रिड्यूस हो जाएगा। और जब इस पैथोजन का इन्फेक्शन और बढ़ता जाएगा और बढ़ता जाएगा तो प्लांट को अपने सर्वाइवल के लिए भी चीजें नहीं मिलेंगी। जैसे कोविड में देखा था हमने कि जिसकी पचास हजार सैलरी थी उसको स्टार्टिंग में कंपनी ने पच्चीस हजार कर दिया, फिर बहुत सारे लोगों को जॉब से निकाल ही दिया। ऐसे ही कुछ कंडीशन मान लीजिए कि पहले ये नॉर्मल कंडीशन में पचास मान लो कि पचास मॉलिक्यूल ऑफ ग्लूकोज सिंथेसाइज कर रहा था, जब इसके पास डिजीज इन्फेक्शन स्टार्ट हुआ तो इसने 25 करना स्टार्ट किया, हालांकि ट्यूबर नहीं बना पा रहा था लेकिन सर्वाइवल हो जा रहा था। लेकिन जब इन्फेक्शन और ज्यादा बढ़ा तो फिर ये क्या किया बेचारे का जॉब ही चला गया, इसके पास बिल्कुल क्लोरोफिल बचा ही नहीं कि ये इसके पास काम ही नहीं बचा कि इसको उसके लिए कोई पे करे। तो वही चीज यहाँ पे दिया है कि इसकी वजह से फोटोसिंथेटिक एरिया रिड्यूस होने की वजह से जो है आपका जो आलू का ट्यूबर होता है वो अंडर साइज हो जाता है, उनका नंबर कम हो जाता है और इस तरीके से आपका लेमिना, पेट्यूल हर चीज जो है वो बैडली डैमेज हो जाता है, जिसकी वजह से आपकी प्रोडक्टिविटी लॉस हो जाती है या बहुत ही कम हो जाती है। ये भी हम देखेंगे डिटेल में। जब इसने पूछा हमसे, हमने ये सारी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की, फिर हमने किसान से कहा कि देखो बेटा ऐसा है कि आ, मतलब बेटा नहीं किसान जी ऐसा है कि फंजाई एक ऐसे एक ऐसा मेंबर है फंजाई ग्रुप का जिसे हमने Alternaria solani नाम दिया था, वो ऐसा ऐसा कर रहा है, तो इसका आ, मतलब कि इसको और जानने की जिज्ञासा, जैसे होता नहीं कि किसी को पता चला कि मेरा कोई सामान उसने चोरी किया है तो जिज्ञासा हो जाती है ना कि उसके बारे में और इन्फॉर्मेशन निकालो, पुलिस नहीं करेगी तो हम अपने हिसाब से देख लेंगे। तो इसने भी हमसे पूछा कि मैम किसने किया है ये, ये आप इसके बारे में मुझे थोड़ा डिटेल में बताओ। तो फिर हमने कहा कि ठीक है भाई आपको डिटेल में जानना है तो हम आपको डिटेल में बता देते हैं, हमारा तो काम ही यही है। दिया है कॉजल ऑर्गेनिज्म, तो यहाँ पे दिया है कि ये जो डिजीज है ये Alternaria solani की वजह से होती है, जो कि क्या है एक प्रकार का फंजाई है। और ये जो फंजाई है ड्यूट्रोमाइसिटीज का मेंबर है, और ड्यूट्रोमाइसिटीज के जो मेंबर होते हैं उनके पास सेप्टा प्रेजेंट होता है, वो इस तरीके से सेप्टेट हाइफी होते हैं, मतलब बीच बीच में क्या है इस तरीके से सेप्टा का फॉर्मेशन होता है और इसमें जो है यूनिन्यूक्लिएट कंडीशन होती है। अगर आप जब फंजाई पढ़ोगे तो आपने पढ़ा होगा फंजाई एसेप्टेड और सेप्टेड दो तरीके के होते हैं। एसेप्टेड जो हाइफी होता है मतलब उसमें बीच में कोई सेप्टा नहीं होता और सारे जो सेल्स होते हैं उनके न्यूक्लियस बीच में इस तरीके से फ्री फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। लेकिन जो सेप्टेड हाइफी होता है उसके उसमें क्या है हर न्यूक्लियस के बाद एक वॉल का फॉर्मेशन होता है। तो हमारा जो Alternaria solani है वो इस तरीके का सेप्टेट हाइफी है। ड्यूट्रोमाइसिटीज के जो मेंबर है वो मोस्टली क्या होते हैं सेप्टेट हाइफी होते हैं। ये प्रोफ्यूजली ब्रांच्ड होते हैं, मतलब इस तरीके से इनमें बहुत ज़्यादा ब्रांचिंग देखने को मिलती है। अब दूसरों की ज़िंदगी जो तबाह करेंगे, उनके घर, उनकी ज़िंदगी में बहुत सारी सुख सुविधाएं तो रहेंगी, भले ही वो भौतिक सुख सुविधाएं रहें लेकिन रहेंगी। तो प्रोफ्यूजली ब्रांच होती है, light to dark brown colour की होती है, मतलब कि इनका जो कलर होता है, ये जो फंजाई होती है, अब हमसे उन्होंने पूछा कि किसने किया तो हमें सब बताना कि कैसा दिखता है, किस कलर का होता है, कैसी बॉडी है, सब हम उनको डिटेल में बता रहे हैं कि इनकी जो हाइफी होती है सेप्टेट होती है, प्रोफ्यूजली ब्रांच होती है, light to dark brown colour की होती है, मतलब ब्राउन कलर का इनका जो माइसीलियम वो दिखने में लगता है। इंटरसेलुलर और इंट्रासेलुलर माइसीलियम होता है। अब ये इंटरसेलुलर इंट्रासेलुलर क्या होता है, अगर आपको इंटर और इंट्रा के बारे में नहीं पता तो मैं आपको बता देती हूँ कि इंटर शब्द का वर्ड हम, मतलब इंटर शब्द का प्रयोग हम तब करते हैं जब हमें किन्हीं दो चीज़ों के बारे में बात करनी होती है। जैसे होता है कि क्लास मान लो BSc first semester, BSc, BSc second semester के बीच में कोई कंपटीशन करा दिया जाए तो ये इंटर सेमेस्टर जो है कि आपका BSc 1st semester और थर्ड सेमेस्टर के बीच में अगर कोई कंपटीशन करा जाए तो वो इंटरसेलुलर हो जाएगा। अगर हम वहीं पे कहें कि bsc 1st semester के बॉयज और गर्ल्स में कंपटीशन करा दिया जाए तो वो क्या है कि विद इन सेमेस्टर हम कोई कंपटीशन क्रिएट करें तो वो इंट्रा वर्ड होता है। तो ऐसे ही जब हम बायो की बात करते हैं तो जब किसी सेल के अंदर कोई चीज एंटर कर जाती है तो वो कहते हैं कि इंट्रासेलुलर इन्फेक्शन है। और कभी-कभी क्या होता है कि दो सेल के बीच में जो इन्फेक्शन करने वाला ऑर्गेनिज्म होता है वो दो सेल के बीच में प्रेजेंट होता है, सेल के अंदर इंटर नहीं करता, तो उसे कहते हैं इंटरसेलुलर। सेल के अंदर अगर है तो इंट्रासेलुलर, अगर विद इन द सेल है तो इंटरसेलुलर। ठीक है, इंट्रा और इंटर का मतलब समझ में आया कि जब दो सेल के बीच में है तो इंट्रासेलुलर, सॉरी इंटरसेलुलर, और जब सेल के अंदर एंटर करके इन्फेक्शन कर रहा है तो उसे हम क्या कहते हैं, इंट्रा, हाँ इंट्रासेलुलर। इंट्रा मतलब विद इन सेल, इंटर मतलब बिटवीन द सेल। जब दो सेल के बीच में तो इंटर, जब सेल के अंदर तो इंट्रा। ठीक है, जो भी यहाँ जहां पे इन्फेक्शन वगैरह करता है वहां पे ये सेल के अंदर भी हो सकता है और दो सेल के बीच में भी रह सकता है, मतलब दोनों तरीके से रह के इन्फेक्शन करेगा, न घर से बाहर जाने देगा, घर के अंदर भी घुस के आपका क्या करेगा, भंटा ढार करने वाला है। और उसके बाद देखिए एक चीज और बताई गई है, वो आपको बहुत अच्छे से समझना है कि देखो आलू की जो लाइफ साइकिल होती है वो एक लिमिटेड सीजनेबल होती है। जैसे हमारे यहाँ जो आलू होती है वो एक चार से तीन से चार पाँच चार महीने का या तीन महीने का उसका समय पीरियड होता है लगाने से लेके उसके हार्वेस्टिंग तक। उसके बाद ये क्या करेगा, तो इसके पास एक और सुपर पावर होती है कि जब तक हमने आलू की खेती की तब तक तो इन्होंने आलू के प्लांट में इन्फेक्शन किया, उसके बाद ये क्या करते हैं, ये सॉइल में प्रे-, प्रेजेंट रहते हैं और सॉइल में प्रेजेंट जो भी ऑर्गेनिक मैटर होता है, जो भी ऑर्गेनिक मतलब जैसे मान लो आलू के पेड़, आलू का पेड़ ही हो गया या जो भी उसको ऑर्गेनिक मैटर मिलता है उससे अपना भोजन बनाते हैं। मतलब कि ये पैरासिटिक नेचर के हैं, लेकिन जब इनको अपना होस्ट नहीं मिलता है तो ये सेप्रोफाइट नेचर भी शो कर पाते हैं। ये फंजाई का एक फीचर है जो कि Alternaria में देखने को मिलता है कि ये फैकल्टेटिव सेप्रोफाइट है कि जनरली ये पैरासाइट की तरह बिहेव करता है, जब इसका होस्ट रहता है तो उसको प्रॉपर इन्फेक्शन करेगा, लेकिन होस्ट के ना होने के समय में इसके पास ये सुपर पावर है कि वो नहीं भी रहेगा तो ये दूसरे तरीके का मोड अपना के, जैसे हम सेप्रोफाइटिक कहते हैं, सर्वाइव कर लेता है। तो ये क्या दिया गया है कि इनहेबिटिंग सेप्रोफाइटिकली जो है डेड जो प्लांट्स होते हैं, जो आपका डिकेइंग प्लांट्स वगैरह होता है, उसमें ये सॉइल में प्रेजेंट रहता है जब सीजन जो है अनफेवरेबल होता है। तो बड़ी सारे सुपर पावर्स है इसके लिए, तभी जो है पूरे वर्ल्ड वाइड ये सर्वाइव करता है। The pathogen reproduce only asexual by conidia. इनका जो जनन होता है वो सिर्फ और सिर्फ अलैंगिक तरीके से ये करते हैं। आपने कोनिडिया के बारे में क्लास ट्वेल्थ का जो पहला चैप्टर था, जहाँ पे हमने different type of asexual reproduction पढ़ा था, वहां पे पढ़ा होगा कि बहुत सारे फंजाई हो गए और जो बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो कोनिडिया का फॉर्मेशन करते हैं। यहाँ पे क्या करते हैं कि एसेक्सुअल स्पोर को एक सीक्वेंस बनाते हैं, फिर वो बाद में सेपरेट होके जो है कि अपना अलग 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 माइसीलियम बना सकते हैं। फंजाई में काफी कॉमनली देखा जाता है। तो कोनिडिया का ये, द्वारा ये अपना जनन की प्रक्रिया करते हैं और इनका कोनिडिया भी काफी थोड़ा स्पेशल टाइप का होता है। फिर दिया है प्रोड्यूस सिंगल और chain of additive to branch of unbranch relatively short, short dark and gennulated emerge through the stomata with that centre of the spot. ठीक है, ये सारी जो चीजें दी गई हैं इसको मैं आपको एक बार फिगर के माध्यम से समझा देती हूँ। ये देखिए, ये है इनका क्या कोनिडिया। यहाँ पे आपको जो नीचे दिखाई दे रहा है वो है इसका माइसीलियम। माइसीलियम के ऊपर यहाँ पे जो है प्रेजेंट है कोनिडियम का जो ग्रुप है। इनका जो कोनिडियम होता है इसमें आपको वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल क्या देखने को मिलती है, पार्टीशन देखने को मिलता है, और इसे हम क्या कहते हैं, ममरी, म्यूमरी फॉर्म्स जो है कोनिडिया कहते हैं। ये स्पेशल फॉर्म है किसका, Alternaria का। कभी कभी इस पर शॉर्ट नोट्स पे लिखने को आ जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं कि नीचे से लेके ऊपर की तरफ, मतलब जो सबसे ओल्डर कोनिडिया है वो नीचे के साइड में, उससे ऊपर ऊपर वाला कोनिडिया इस तरीके से फॉर्म हो रहा है। और इसका ये थोड़ा सा आपका माइक्रोस्कोपिक व्यू है कि किस तरीके से आपको कोनिडिया यहाँ पे देखिए इस तरीके से आपको हॉरिजॉन्टल दिखाई दे रहा है, लेकिन एक बार यहाँ पे आपको वर्टिकल पार्टीशन भी देखने को मिल रहा है। तो म्यूरिफॉर्म जो कोनिडिया होता है वो Alternaria में हमें देखने को मिलता है। ये dark ब्राउन कलर का आपको दिखाई दे रहा है और ये क्या करता है, प्लांट की, जैसे हमारा जो पोटैटो का प्लांट है उसमें जो लीफ का स्टोमेटा होता है, जो लीफ का स्टोमेटा होता है वहां से ये इन्फेक्शन करता है, क्योंकि ये क्यूटिकल वगैरह को पेनिट्रेट नहीं कर पाता, तो नॉर्मल जो है वो स्टोमेटल ओपनिंग से या जो नेचुरल ओपनिंग होती है यहाँ से ये प्लांट में इन्फेक्शन थ्रेड वगैरह बनाता है और यहीं से वो इंटर करना स्टार्ट करता है। तो ये चीज हो गई किसके बारे में, इनके एसेक्सुअल कॉजल ऑर्गेनिज्म और उनके सेक्सुअल एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में। और सेक्सुअल ये करते नहीं है तो हमें ये चीज पता चल गई। अब इनका किसान जी को इतनी सारी इंफॉर्मेशन हमने दे दी। अब उनका क्वेश्चन आता कि मैम कैसे हुआ ये सब, मैंने तो भाई अपने खेत में सब कुछ किया था, पानी दिया था, जुताई करवाई थी, अच्छा बीज लगाया था, एकदम बिल्कुल सड़ा वाले बीज बिल्कुल नहीं लगाए थे, तो आखिर ये सब हुआ कैसे, ये लोग मेरे फील्ड तक पहुंचे कैसे? तो इसके लिए हमें जानना पड़ेगा इनकी डिजीज साइकिल के बारे में कि किसान ने क्या गलती की थी जिसकी वजह से उनके खेत में यह इन्फेक्शन फैला।
तो पहली चीज देखा जाए, mycelium and conidia survive in the soil. अब देखो किसान को ये समझ में आया कि किसान ने क्या किया कि जो पुराने साल में जो आलू के पौधे खराब हो गए तो उसको अपने खेत में क्या किया था, जोतवा दिया था। मतलब उसने जब खेत को अपना, आ, वो जो हार्वेस्टिंग के बाद जब जोतवाया होगा तो उसमें अपना पूरा एक साथ उसमें सब कर दिया। तो जो इन्फेक्टेड प्लांट पार्ट थे, जो पिछली साल में थोड़ा बहुत एक दो पार्ट में इन्फेक्शन, एक दो प्लांट में इन्फेक्शन हुआ था, वो अभी भी सॉइल में प्रेजेंट थे, चाहे उनका माइसीलिया हो चाहे उनका कोनिडिया हो। तो पहली बात यह है कि ये जो है सॉइल में अनफेवरेबल कंडीशन में प्रेजेंट रहते हैं और जो भी इनको ऑर्गेनिक मैटर मिलता है उससे अपना भोजन बना लेते हैं, तो सॉइल में ये प्रेजेंट है। आगे दिया है the disease plant to cause primary infection to the next year crop, मतलब कि इस साल के इस साल अगर कोई इन्फेक्शन थोड़ा बहुत हुआ था तो वो अगली साल के लिए वेट करते हैं, तो इस तरीके से वो प्राइमरी इनोकुलम करते हैं। हमने प्राइमरी इनोकुलम सेकेंडरी इनोकुलम पढ़ा था ना कि जब अनफेवरेबल कंडीशन में जो फॉर्म में जो पैथोजन अपने आप को स्टोर करके अपने आप को बचा के रखता है, उसके बाद जब ये जर्मिनेट करके पहली बार इन्फेक्शन करता है तो उसे हम कहते हैं प्राइमरी इन्फेक्शन। तो एक ग्रोइंग सीजन से जो सेकेंड ग्रोइंग सीजन में जब ये जाता है तो वो हमारा क्या कहलाता है, प्राइमरी इनोकुलम। तो इस तरीके से प्राइमरी इनोकुलम के लिए सॉइल में अपने आप को स्टोर करके रखता है। फिर क्या दिया है, ट्यूबर कंटामिनेशन विद माइसीलियम और conidia are another source of primary inoculum. तो क्या है कि ट्यूबर ऑफ जो कंटामिनेशन tubers हैं, जैसे मान लो कि हमने आलू खरीद के लाया उसको लगाने के लिए और जो है कि फटाफट फटाफट हमने लगा दिया, उसमें हम कोई सड़ा सा या कोई खराब सा जिसके अंदर वो इन्फेक्शन रहा हो, माइसीलियम प्रेजेंट रहा हो, वो भी हमने लगा दिया। तो अब क्या है कि पहली बार किसी और माध्यम से, किसी और फील्ड से, कहीं और सोर्स से हमारे एग्रीकल्चर फील्ड में क्या हुआ कि पहली बार पैथोजन एंटर कर रहा है, तो ये भी प्राइमरी इनोकुलम कहेगा। तो दो तरीके से प्राइमरी इनोकुलम इसमें होता है। तो किसान को अब ये समझ में आएगा कि भाई अब देखो खेती करनी है तो जो भी आलू यूज करना है as a form of tuber उसको अच्छे से जो है कि चेक करके ही लगाना है, क्योंकि हमारे खेत में जो है दूसरे के खेत का इन्फेक्शन हम क्यों लें। दूसरी बात यह है कि अगर हमारे किसी प्लांट में इन्फेक्शन हो गया है तो हमें उसे अपने प्लांट खेत में ही नहीं छोड़ना, उसे हमें प्रॉपर जला देना है या कैसे भी करके उसे खत्म करना है, क्योंकि अगर ये सॉइल में रह जाता है, अगर हमने सॉइल में इसको ऐसे छोड़ दिया तो नेक्स्ट ईयर ये फिर से इन्फेक्शन कर दे पाता है। ये बात किसान को समझ में आ गई कि अगर आलू की खेती कर रहे हैं तो ये सारे प्रिकॉशन करने पड़ेंगे। नेक्स्ट में क्या दिया है, जो सेकेंडरी जो इनोकुलम होता है, जो सेकेंडरी स्प्रेड होता है डिजीज का, वो क्या होता है कि जो प्राइमरी स्प्रेड्स होते हैं वहां से ट्रांसमिशन होता है। जैसे कि मान लो एक कोई प्लांट है जिसमें इन्फेक्शन हो गया, वो ग्रो कर रहा है, तो उस प्लांट से दूसरे अगल बगल वाले प्लांट में जो है इन्फेक्शन होता है, जिसे हम सेकेंडरी स्प्रेड कहते हैं। और ये जो जर्मिनेशन इनका होता है वो सामान्यतः अट्ठाईस से तीस डिग्री के तापमान में होता है। और अगर आप देखेंगे कि जब हम आलू की खेती करते हैं तो उस समय कुछ ऐसा ही तापमान हमारे सराउंडिंग्स में देखने को मिलता है, जो कि इनको ऑप्टिमम बनाता है इनकी डिजीज के फॉर्मेशन के लिए।
ये हो गई डिजीज साइकिल के बारे में बात, ठीक है। अब नेक्स्ट में क्या है, थोड़ी सी और बात कर लेते हैं कि इनका पेनिट्रेशन वैसे कैसे होता है। अभी तो हमने सिर्फ और किस, सिर्फ किसके बारे में बात किया, इनोकुलम की। प्राइमरी इनोकुलम कैसे होता है, सेकेंडरी इनोकुलम कैसे होता है। इनोकुलम के बाद ये क्या करते हैं, पेनिट्रेंस करते हैं। इनोकुलम क्या है, पैथोजन और होस्ट का एक दूसरे के साथ कांटेक्ट में आना। अब ये क्या करेंगे, कुछ मॉडिफिकेशन करेंगे और पैथोजन की बॉडी के अंदर एंटर करने की कोशिश करेंगे। तो पेनिट्रेंस इसका होता है स्टोमेटा के थ्रू, मैंने बोला कि नेचुरल ओपनिंग से ये जाते हैं, but direct penetrate to the epidermis is not seen. मतलब वही कहा मैंने ना कि ये एपिडर्मिस को या क्यूटिकल को डायरेक्ट पेनिट्रेट नहीं कर पाते, ये नेचुरल ओपनिंग के थ्रू ही जाते हैं। Under favorable condition that disease becomes serious, however the period of contamination drought check the spread of the disease. अगर आपके फील्ड में या आपके सरा जो आपका एरिया ऑफ एग्रीकल्चर है वहां पे मॉइस्चर है, तब तो ये डिजीज और ज़्यादा सीवियर कंडीशन दिखाएगी और ज़्यादा इन्फेक्शन कॉज करेगी। लेकिन अगर थोड़ा सा ड्रॉट कंडीशन है, थोड़ी सी सूखी ज़मीन है, सूखा मॉइस्चर एटमॉस्फेयर है, तो उसमें इसका स्प्रेड थोड़ा धीरे होता है, क्योंकि इसके कोनिडिया के जर्मिनेशन के लिए अच्छी खासी मात्रा में क्या होता है, पानी चाहिए होता है। नेक्स्ट में क्या दिया है, the collateral host such as brinjal, tomato etcetera. मतलब ना सिर्फ ये आलू में बल्कि ब्रिंजल में और टोमेटो के प्लांट्स में भी इन्फेक्शन करता है। Important role in the perpetuation and discrimination of the pathogen. तो ये जो है इनके जो है अल्टरनेट होस्ट है कि अगर आलू नहीं मिलता है तो बैगन और टमाटर से भी ये काम चला लेते हैं। अब किसान को समझ में तो आ गया कि भाई कौन कर रहा था ये सब और उसने कैसे किया ये सब, मेरी क्या क्या गलतियां थी और क्या क्या मुझे नेक्स्ट ईयर नहीं करना है। अब तो इस साल किसान का नुकसान हो गया। फिर किसान ने मुझे पूछा कि क्या मैम इस समस्या का कोई हल नहीं है, हमें वेट करना पड़ेगा कि भगवान का कोई अवतार आएगा फिर हमें इस समस्या से छुटकारा दिलाएगा, क्या इसका कोई सोल्यूशन नहीं है, हम कुछ नहीं कर सकते, हमारी हर बार चालीस परसेंट फसल जो है वो ऐसे ही खराब हो जाएगी। किसान बेचारे बड़े दुखी थे। अब मैंने डिसाइड किया है कि मैं इनको इनका सोल्यूशन दूंगी। अभी तक तो भाई जैसे होता है ना कि कोर्ट में सब कुछ कार्रवाई की जाती है, सारे सबूत लिए जाते हैं, सब कुछ किया जाता है, फिर लास्ट में क्या करता है, सोल्यूशन प्रोवाइड किया जाता है। कोई भी सोशल इश्यू हो गया या कुछ भी होता है तो उसका लास्ट में सोल्यूशन दिया जाता है कि ऐसे ऐसे करेंगे तो ये इस प्रॉब्लम से बच सकते हैं। तो अब हम भी सोल्यूशन के बारे में बात करेंगे क्योंकि we are very solution oriented minded लोग हैं, हम लोग बहुत ज़्यादा सोल्यूशन के ऊपर बात करते हैं, प्रॉब्लम्स वगैरह ज़्यादा डिस्कस नहीं करते हैं। आपको पता ही हम कितने अच्छे हैं। दिया है कंट्रोल के बारे में। Since the disease is soil borne, आपको पता है कि ये जो बीमारी है ये जमीन से हुए, मिट्टी में अगर इन्फेक्शन है तो ये हो जाएगी। और कोई ऐसा पौधा नहीं है जिसे आप एग्रीकल्चर कर रहे हो, फील्ड में एग्रीकल्चर कर रहे हो, हाइड्रोपोनिक्स की बात नहीं कर रहे हैं, अगर आप फील्ड में एग्रीकल्चर कर रहे हो तो हर पौधा जो है सॉइल के कांटेक्ट में रहेगा। ऐसा नहीं करेगा कि भाई मेरे पैर में मिट्टी लग जाएगा, हम जो है कि वो मिट्टी में नहीं जाएंगे, ऐसा तो वो करेगा नहीं। तो सॉइल सॉइल बॉर्न सारे डिजीज होते हैं, तो फिर भी हम कुछ मेथड्स अपना के, कुछ फिजिकल, कुछ केमिकल और कुछ बायोलॉजिकल मेथड्स को यूज करके इसके इन्फेक्शन को थोड़ा सा रोक सकते हैं।
पहला ये है कि हम क्रॉप रोटेशन कर सकते हैं। जैसे देखिए, इनका कोनिडिया जो होता है भले वो एक सीजन से दूसरे सीजन तक वेट कर सकता है, लेकिन एक साल से ज़्यादा ये सर्वाइव नहीं कर सकते सॉइल में। जैसे मान लो कि इस साल सीजन में कोई कोनिडिया जो है सॉइल में एंटर किया तो ये एक साल तक रुक सकता है, एक साल तक रुक सकता है, एक साल तक उसके अंदर वाइबिलिटी रहेगी। उसके बाद इसके अंदर जर्मिनेट करने की वाइबिलिटी धीरे धीरे लॉस जाती है। तो अगर मान लो इस बार खेत में आपने आलू लगाया, फिर दूसरी बार आपने खेत में कुछ और लगा दिया, फिर तीसरी बार आप फिर से आलू लगा रहे हो, तो जब पहली बार में अगर कोई कोनिडिया वगैरह सॉइल में आया था वो अब तक जो है अनवाइबल या अब उसके अंदर जर्मिनेशन की एबिलिटी नहीं रह जाएगी, तो आप अपने नए वाले फील्ड में प्राइमरी इनोकुलेशन के इस तरीके से बच सकते हैं। सैनिटेशन, आप अपने सॉइल के अंदर अगर मान लो आपके पास आ, कोई और क्रॉप आपका अल्टरनेटिव नहीं, आपको आलू की खेती करनी है, तो आपने मान लो खेती की और जो है यहाँ पे मान लीजिए आपके आलू फील्ड में जो है वो माइसीलियम आ गया या कोनिडिया आ गया। अब आप क्या करो कि अपनी पूरी के पूरी की पूरी सॉइल का क्या करो, ट्रीटमेंट करवा दो, जैसे कि कुछ ऐसे केमिकल्स, फंजिसाइड्स वगैरह डाल दो ताकि आपका जो सॉइल है उसमें कोई भी कोनिडिया सर्वाइवल फॉर्म में ना रह पाए। तो इसकी वजह से भी आप बचा सकते हैं अपने प्लांट्स को। दूसरा दिया है हॉट एयर ट्रीटमेंट, ये भी एक प्रकार का फिजिकल मेथड्स है जहां पे आप हॉट एयर का यूज करके प्लांट्स में जो भी वाइबल कोनिडिया या माइसीलियम होता है उन्हें जो है इनएक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हो। तो ये फिजिकल मेथड्स था इसको कंट्रोल करने का। दूसरा है केमिकल मेथड्स। केमिकल मेथड्स में हम क्या करेंगे, डिफरेंट फंजीसाइड्स का यूज करेंगे जो फंजीसाइड्स इनके ग्रोथ को कंट्रोल करेगा। कुछ नाम दिया गया है कॉपर कंटेनिंग कुछ जो है ऑक्सीक्लोराइड, बोर्डॉक्स मिक्सर, ये कुछ फंजीसाइड है जो कि कॉमनली एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम पे यूज किए जाते हैं। अगर इसके अलावा कोई और भी फंजाई होती है तो ये हेल्पफुल होते हैं। नेक्स्ट में क्या है हमारे पास बायोलॉजिकल मेथड्स। बायोलॉजिकल मेथड्स में आपको क्या करना होता है कि आप ऐसी वैरायटीज यूज करो जो कि Alternaria solani के लिए रेजिस्टेंट हो। जैसे जब कोविड वगैरह फैला था तो डॉक्टरों को भी इन्फेक्शन हो जा रहा था, तो ऐसे में वो लोग जो कि थोड़ा सा सेंसिटिव थे, तो सॉरी थोड़ा सा रेजिस्टेंट थे उस समय, वो सोशल वर्क में भी निकल रहे थे कि डॉक्टरों की हेल्प हो जाए, कोई चीज़ अगर कहीं पहुंचानी है तो वो पहुंचा दो। जो रेजिस्टेंट थोड़े से थे उस बीमारी के लिए, वो उन लोगों ने अपने आप को सामने लाया था। वैसे ही potato की अगर हम बात करें तो potato में भी कुछ वैरायटीज ऐसी बनाई गई हैं जो कि जेनेटिकली रेजिस्टेंट है इस बीमारी के लिए, मतलब उनके ऊपर इसका इन्फेक्शन कम होता है, उनके अंदर इसका स्प्रेड कम होता है, तो हम ऐसी वैरायटीज का यूज ज़्यादा कर सकते हैं। लेकिन इसके बाद एक चीज़ प्रॉब्लम और आ जाती है कि जेनेटिक डाइवर्सिटी कम होने लगती है। तो कहा जाता है कि जिस एरिया में इनके रोग होने की जो प्रोबेबिलिटी है, जो पॉसिबिलिटीज़ हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा रहेंगी, उस फील्ड में अगर इसका यूज़ किया जा रहा है तो वो बिल्कुल ही कॉमन है, क्योंकि वहाँ पे डाइवर्सिटी क्रिएट करके क्या ही करोगे, वैसे भी लास्ट में सब मर ही जाने वाले हैं। तो जहाँ पे ये डिजीज़ बहुत कॉमन है जिस जियोग्राफिकल रीजन में, वहाँ पे आप जेनेटिक रेजिस्टेंट वैरायटी को यूज़ कर सकते हैं। तो ये सब कुछ तरीके थे जिससे हम अपने प्लांट में early blight of potato को क्या कर सकते हैं, थोड़ा सा कंट्रोल कर सकते हैं या फिर उसे रोक सकते हैं।
अब किसान मेरा एकदम खुश हो गए हैं, इन्होंने जो इसने मुझसे हेल्प मांगी थी, मुझसे जितना हुआ मैंने इनकी हेल्प कर दी। इन्होंने कहा कि समझ में आ गया मुझे, अब अब मैं समझ गया हूँ, समझ गया मैं सब कुछ। अब जो है अब इनका दिमाग खुल गया कि अब मैं मैम ऐसा नहीं होने दूंगा, अब मैं प्रॉपर सैनिटेशन करवाऊंगा, क्रॉप रोटेशन कराऊंगा, मैं जो है कि अपने फील्ड में जो है कि कहीं से भी ना प्राइमरी इनोकुलम होने दूंगा ना सेकेंडरी इनोकुलम होने दूंगा, बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी नहीं बनने दूंगा, वाटर लॉगिंग नहीं होने दूंगा। अगर कोई प्लांट इन्फेक्ट हो जाता है तो उसे अपने मेन फील्ड से बाहर ले जाके उसको जला दूंगा ताकि प्रॉपर सेकेंडरी इन्फेक्शन ना हो। तो अब मैं सब मैं सब समझ गया मैम, अब मैं मुझे कोई रोक नहीं सकता, अब मैं देखो कैसे आलू की खेती करता हूँ। तो ये सब हो गया हमारी आज की क्लास के बारे में। कैसी लगी क्लास आप लोग बताइएगा, अगर कुछ कंफ्यूजन है तो याद हम थोड़ा सा बता दीजिएगा, हम आपको हेल्प कर देंगे। सिंपल अगर लास्ट में थोड़ा सा रिवाइज करें तो हमने डिजीज पढ़ी Alternaria solani द्वारा causes early blight of potato. इसमें होता क्या है कि टारगेट बोर्ड्स बन जाते हैं, फोटोसिंथेटिक एरिया कम हो जाता है, जिसकी वजह से हमारा जो ट्यूबर फॉर्मेशन की जो साइज है, जो ट्यूबर का साइज है, ट्यूबर का नंबर है, वो रिड्यूस जाता है, जिसकी वजह से हमारी प्रोडक्टिविटी कम हो जाती है। कौन करता है, कैसे करता है, इसका जो स्प्रेड होता है वो हमारे स्टोमेटा से होता है, मतलब नेचुरल ओपनिंग्स होता है, क्यूटिकल वगैरह से नहीं हो पाता है। नेक्स्ट में हमने देखा कि यहाँ पे जो डिजीज हो रहा था उसमें प्राइमरी इनोकुलम किस तरीके से हो रहा था, सेकेंडरी इनोकुलम किस तरीके से हो रहा था, पैथोजेनेसिटी कैसे हो रही थी। फिर हमने देखा कि एनवायरमेंटल कंडीशन में ह्यूमिड कंडीशन अगर रहेगी तो इन्फेक्शन ज्यादा होगा, कंट्रोल देख लिया। ये सब कुछ हमारी आज की क्लास के बारे में था। नेक्स्ट क्लास में हम नेक्स्ट डिजीज पढ़ेंगे जो कि लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो, इस तरीके से एक एक करके हम सारा पढ़ लेंगे। लास्ट में मैं आपको एक क्लास दूंगी जिसमें सारी डिजीज को इस तरीके से समराइज किया जाएगा जो कि आपको ऐसे चुटकियों में याद हो जाएगा। लेकिन उसके लिए जरूरी है कि आप हर वीडियो को देखो, एक दो बार रिवाइज करो, फिर एक बार कंपेयर करके मैं आपको सब कुछ लर्न करा के एक चार्ट प्रोवाइड कर दूंगी जितने भी डिजीज आपको पढ़ने की, ये किसकी वजह से हो रहा है, कौन सा फंजाई है, फंजाई में एस्को है, बेसिडियो है, ड्यूट्रो है, बैक्टीरिया है कि वायरस है, कौन सा बैक्टीरिया है, कौन सा वायरस है, सब कुछ वहां पे हम एक चार्ट के फॉर्म में देख लेंगे। ठीक है, आज की क्लास के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक पढ़ाई करते रहिए, ऑल द वेरी बेस्ट।